रायसेन से हमारे संवाददाता Sharad Sharma की रिपोर्ट। रायसेन में मिले दो ब्लैक फंगस के मरीज, एक की इलाज के दौरान भोपाल में मौत, एक स्वस्थ होकर घर लौटा। स्वास्थ्य मंत्री के गृह जिले रायसेन में ब्लैक फंगस ने दी दस्तक, जिसमें दो पेशेंट मिले थे, जिसमें से एक स्वस्थ होकर घर लौटा, एक की जांच के बाद भोपाल भेजा गया था, जिसकी इलाज के बाद मौत हो गई। रायसेन में ब्लैक फंगस को मिलाकर प्रदेश में 30 की मौत हो चुकी है। रायसेन जिले में ब्लैक फंगस ने एक मरीज की मौत, स्वास्थ्य मंत्री के गृह जिले में दो पेशेंट मिले। मध्य प्रदेश में कोरोना के ब्लैक फंगस के दस्तक प्रदेश में दस मरीज मिले, यानी गुजरात के बाद मध्य प्रदेश दूसरे नंबर पर है। पांच मेडिकल कॉलेजों में 610 मरीजों का इलाज चल रहा है, वहीं से सरकारी अस्पतालों में भर्ती हैं। ब्लैक फंगस से 30 लोगों की मौत हो चुकी है। रायसेन जिले में आज की तारीख में ब्लैक फंगस का कोई मरीज नहीं है। सिर्फ दो मरीज मिले थे, जिसमें एक इलाज के दौरान ठीक होकर घर आ गया था, दूसरे की मौत हो गई थी। रायसेन से हमारे संवाददाता Sharad Sharma की रिपोर्ट। छतरपुर से हमारे संवाददाता किशोरी श्रीवास की रिपोर्ट। पत्नी होते हुए भी पति ने बिना सूचना दिए कर ली दूसरी शादी। पत्नी ने पुलिस प्रशासन से लगाई न्याय की गुहार। पढ़ी लिखी पत्नी होने के वजह से पति ने अपनी ही पत्नी को किया घर से बेदखल। मामला छतरपुर राजनगर थाना अंतर्गत खजुआ गांव का है। महिला की शादी पंद्रह में हुई थी, हिंदू रीति रिवाज से सम्मेलन में की गई थी। छतरपुर न्यायालय में तलाक का केस विचाराधीन है। 16 मई को महिला के द्वारा एसडीओपी खजुराहो एवं थाना राजनगर में पति द्वारा दोबारा शादी को लेकर शिकायती आवेदन दिया गया था, जिस पर कोई कार्रवाई नहीं की गई और पति के द्वारा दूसरी शादी कर लेने के आरोप लगाए गए। महिला ने थाने में पति से शादी के साक्ष्य मांगे जा रहे हैं। महिला के पास साक्ष्य न होने के कारण मामला दर्ज नहीं किया जा रहा है। वहीं पर महिला ने 22 मई की रात्रि में पति पर शादी करने के आरोप लगाते हुए राजनगर थाने में दिया गया था। एफआईआर न होने पर दर दर की ठोकरें खाने के बाद महिला एसपी छतरपुर के पति के खिलाफ मामला दर्ज कराने के लिए दिया आवेदन। पति की दूसरी शादी रोकने के लिए थाने से लेकर एसडीओपी तक दिए आवेदन, लेकिन नहीं रोक पाई शादी। प्रशासनिक तंत्र से परेशान पीड़ित महिला।